मुकेस का पेंटिंग सच्चा अता के लिए मुकेस कोई साल का होगा उसे पेंटिंग करना और क्रिकेट खेलना बहत पसंद है खाली समय में वो क्रिकेट खेलता और पेंटिंग बनाया करता था पेंटिंग की कोई भी परती होगी था इस्कूल में होती तो उसमें वो प्रथम इस्तन प्राप्त करता मुकेस की पेंटिंग की सरहना स्कूल में भी किया जाती थी मुकेस जब भी स्कूल जाता उसे रस्ते में कूरे दान से होकर गुजरना पड़ता था लोग पेट्रियों पर कूरा फेक देता और दीबार के सामने पेशा भी करते थे जिसके कारण बहां काफी बदबू आती थी मुकेस को ये सब अच्छा नहीं लगता था एक दिन की बाद है प्राधन मंती सच्चाता कार्यकम के लिए सभी विद्यार्थी को सही हो करने के लिए कह रहे थे मुकेस को आईडिया उसने कूरे दान के पास जाकर खूब सारी पेंटिंग दिभार पर बना दी वो पेंटिंग इतनी खूब शूड़त थी कि कोई भी वेक्ति बहां से गुजरते हुए उस पेंटिंग की सढहने करते जाता था धीरे धीरे वहां से लोगों ने कूरा फेगना बंद कर दिया और इतनी खूबशूरत पेंटिंग दिभार पर थी कि कोई आप खाड़ा होके प्रिशर्प नहीं करता था देखते ही देखते वो रास्ता साफ हो गया था मूकेस को अब स्कूल और घर के बीच किसी प्रकार की गंदी दिखाए नहीं देदी थी इसे देखकर वो काफी खूश होता था मोरल कुछ बड़ा करने की गुजरने के लिए कोई आयू नहीं होता है अपनी पतिभा से समाज को भी बदल जा सकता है कर दो